Welcome back everyone and यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं उन कंपनीज के बारे में जिनको इस वर्ल्ड कप से बेनिफिट हो सकता है। तो यहाँ पे इंडिया जो है इस बार वर्ल्ड कप होस्ट कर रहा है जो कि फिफ्थ अक्टूबर से नाइनटीन्थ नवंबर तक है। एंड अगर आप यहाँ पर देखेंगे इसकी वजह से इंडियन इकोनॉमी में काफी सारा इन्फ्लक्स होता हुआ हमें नजर आ सकता है। साथ ही में अगर हम लोग सेक्टर्स की बात करें तो हॉस्पिटैलिटी सेक्टर्स हो गए, इंफ्रा सेक्टर्स हो गए, इसके अलावा में लिकर सेक्टर्स हो गए, इनके अंदर हमें एक अच्छा बूस्ट जो है देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर हम लोग बात करते हैं डेटा की, तो 2019 में जब यूके ने वर्ल्ड कप होस्ट किया था तो अराउंड 35 बिलियन डॉलर्स जो है उनकी इकोनॉमी को बूस्ट देखने को मिला था solely due to world cup. तो ये हमें लगता है एक बहुत मेजर बेनिफिट होता है जब कोई भी कंट्री वर्ल्ड कप होस्ट करती है तो वहां पे एक सेल्स पुश अच्छा आता है, क्योंकि जब इतने सारे टूरिस्ट आएंगे तो they will need places to stay, they will need to travel, they will need to have things, they will need to drink, they will need to do shopping and आपको वो सारी चीजें जो है यहाँ पे वो बेसिकली आपको उनमें एक राइज देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे हम कुछ ऐसी कंपनीज के बारे में बात करेंगे जिनको इससे मेजर बेनिफिट देखने को मिल सकता है। एंड रिसेंटली जो इंडिया पाकिस्तान का मैच था उसमें अगर आप देखोगे तो होटल्स के प्राइसेस जो है वो स्काई रॉकेट कर गए थे। इनफैक्ट टिकट फेयर्स जो थे वो स्काई रॉकेट कर चुके थे एयर फेयर्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा बूस्ट है जो हमें लगता है यहाँ पे देखने को मिलता है। अब अगर हम लोग कुछ कंपनीज की बात करें जिससे इसको बेनिफिट हो सकता है तो उसमें सबसे पहला नाम होगा इंडियन होटल कंपनीज का। देखिए इंडियन होटल कंपनीज एक ऐसी कंपनी है जो टाटा ग्रुप के अंडर आती है एंड इनके पास में एक नंबर ऑफ ब्रांड्स है पोर्टफोलियो में इनके एंड बहुत ही अच्छे होटल्स हैं इनके। सेकंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो जो यूबी ग्रुप हो गया और यूनाइटेड स्पिरिट्स हो गए, इन दोनों कंपनीज को अच्छा यहाँ पे बेनिफिट मिल सकता है because they are the largest spirit producers and the beer producers in our country. Third अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो आईआरसीटीसी एंड यहाँ पे बात कर एविएशन में अगर हम लोग बात करें तो इंडिगो जैसी कंपनीज को एक अच्छा जंप देखने को मिल सकता है। फोर्थ अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं जो कंपनीज हो गए जैसे कि डोमिनोज हो गया जो जुबिलेंट फूड वर्क्स के अंडर आता है, इसके अलावा जो दिव्यानी इंटरनेशनल हो गए, सफायर फूड्स इंडिया हो गया, इनमें एक अच्छा हमें जंप देखने को मिल सकता है क्योंकि ये सारे जो प्रोडक्ट्स जो इन जो ब्रांड्स इनके अंडर आते हैं, डोमिनोज, केएफसी, पिज्जा हट, मैकडोनल्ड्स जो वेस्ट लाइफ फूड वर्ल्ड के अंडर आता है, इनमें भी एक अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिल सकती है। तो ये एक बहुत अच्छा पॉइंट था जो हमने सोचा आपके साथ में शेयर किया जाए क्योंकि वर्ल्ड कप जैसा इवेंट जो होता है जो कि चार साल में एक ही बार हो रहा है, एक अच्छा अपॉर्चुनिटी एंड एक अच्छी सेल्स पुश इस पर्टिकुलर ब्रांड्स में हमें देखने को मिल सकती है। एंड let's see in companies के क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स कैसे रहते हैं क्योंकि नंबर्स वहीं पता चलेंगे। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना and I will see you guys in the next episode.